तो मैं आदर नियर आदा दिदी जी से निवेदिन करता हूँ कि जो दीदी जी का जो अनुबहोए दादी जी के साथ हमारे बीच में रखे ताकि हम उस्से लाब ले ले और हमारा जीवन के लिए एक प्रेर नासरोत के रूपे प्राप्त करें और हमें भी जीवन में गर शीखना है तो दीदी जी का अनुबहों का आदार से अपना जीवन को अहान बनाए आदर नियर ब्रह्मा कुमारे रादा दिदी जी साइलेंस की वह उतार थी एक होता हमें कुछ नहीं पता हम नहीं बोल रहे हैं चुप रहे हैं माहनता की बात नहीं सब कुछ जानते हुए भी उन्होंने अपने जबान को जब जरूरत है तबी खोलती थी सब कुछ जानती थी सब नौलेज उनके पास था सारी समझ उनके पास थी इसको कहा जाता है साइलेंस की शक्ति एक होता है सालेंस एक होता है सालेंस पावर सालेंस की शक्ति क्या होती है एक होता मैं तो अपने आप में शानत हूँ मैं जब जरूरत पड़ू तभी स्वाचा की शक्ति को प्रयोग करो और दूसरा है कोई मेरे संपर्थ में आने वाला व्यक्ति अगर कुछ बोलना भी चाहे उसका मूँ बंद हो जाना ऐसा उनका वोरा था वो बोलने के बजाए साइलेंस की शक्ति का अनुभो करके जाता था उनके पास वो साइलेंस पावर वो सत्यता की शक्ति थी अगर उनके सामने कोई जूट बोलने के लिए पहुंच भी जाता रट करके जाता, मन बना करके जाता ये वाली बात जूट में दादी को सुनाओ उनके आगे आते मूँ बंद हो जाता था वो सत्यता की शक्ति थी सत्यता का उतार शांती की शक्ति शांती की दूद दूसरों के मन के संकल्पों को भी शांत करने की ताकत वो वरदान उनके पास था एक ऐसी महान विबूती जो कि हम इन आखों से देखने का हमें मौका मिलेगा तो मुझे कई बार दादी जी को एंजिल हॉस में दादी जी को रुपने का मौका मिलता था क्योंकि अभी हॉल नहीं बनाता दादियों के रहने के बहुत सारे प्रबंध नहीं थे 85-86 की बात है मेरे रिखाँ 85-90 की आज पास की नीचे शांती बन के कारेकरम शुरुआती हुए थे तो शुरुआत में एंजिल हॉस बना हुआ था दादियां वहां रुपती थी तो दादियां वहां रुपने के कारण बाबस से मिलने जाने के पहले से भी हम लोग दादी से मुलाकात करते जैसे बाबा के प्रसान होने के बाद भी हम दादी जी से मुलाकात करते तो दादी जैसे बाबा के पास जाने का समय होता था बड़े प्यार से हम दादी से द्रिष्टी देते वे दादी को कहते दादी जी हमारा याद प्यार देना बाबा को और बाबा के पद्रामणी के पश्चाद दादी जी जब वादपी स्लोड थी देवा करने का भी मौका हमें कई बार मिला और दादी जी ने याद प्यार देते और हमें वर्दानों से बतपूर उनकी द्रिष्टी में वो समानता थी, कोई अपना है, पराया है, नजजीक है, दूर है, कभी भी दादी के द्रिष्टी में हमने भिन्नता को नहीं देखा, नजाने इन आखोंने भी कितनों को देखा होगा, एक ऐसी मूरत, तभी तो क्या कहा गया, जिसे की रचना इतनी सु सुन्दर है, शकल के सुन्दर न जाने कितने लोग होंगे इस संसार में, वो इतनी मन से सुन्दर थी, हर कोई उनके पास जाकर अपने पन की अनभूती कर लेता था, और दादी जी को मैंने कहा, दादी जी हम लक्नों में गुलजार उपवन बना रहे हैं, क्योंकि आपने आकर के लक्नों में सेवाओं की शुरुवात की हैं, तो इसलिए आपके द्वारा लक्नों में इस इश्वरे विश्विद्याले की सापना हुई, नाम का गुलजार उपवन बना रहें, ओ दादी जी का अश्रुवात था, दादी जी का प्यार था, दादी जी का स्नेह था, ऐसा वर्दान मिला ऐसे लगा जैसे कि हर कारे बिल्कुल जैसे कि मक्षन से बाल की तरह निकलता चला जा रहा ऐसा उनका वर्दानी हाथ रहा जो संकल्ब करे जैसे लगता है कि सफलता उस सिद्धी स्वरुपा थी जो आप संकल्ब करते थे उनके सामने जा करके उस सिद्ध हो जाता था ऐसे सिद्धी स्वरुपा हमारी आधनी श्रिद्धेय दादी जी